तो पहले प्रॉब्लम देखिए, हम जैसे यहाँ पे फेसबुक लॉगिन करते हैं, लॉगिन करने के बाद check your notification on another device ये वाला प्रॉब्लम आ रहा है, या ट्राई अनदर वे के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे सी मोर पे क्लिक करने के बाद व्हाट्सअप एंड टेक्स्ट मैसेज पे हम कोड भी सेंड करते हैं एंड कोड नॉट रिसीविंग का प्रॉब्लम आ रहा है। मतलब फ्रेंड्स यहाँ पे शो होता है we can't send a code right now, ये वाला प्रॉब्लम, यही सेम प्रॉब्लम शो हो रहा है या ये ऑप्शन है आपको शो नहीं हो रहा है। तो कैसे फ्रेंड्स यहाँ पे टू फैक्टर आप यहाँ पे बाईपास कर सकते हैं, वो भी विथ लाइव प्रूफ दिखाने वाला वीडियो के एंड तक। एंड डोंट वरी, यहाँ पे ये जो वीडियो है कम से कम टाइम में हमने बनाया है एंड ये कोई फेक वीडियो नहीं है, क्योंकि हमने अभी रिसेंटली पिछले मंथ में ही हंड्रेड प्लस अकाउंट रिकवर किया एंड कर भी रही है आपके ट्रस्ट के कारण। डेली के यहाँ पे स्टोरी प्रूफ हम डालते हैं एंड साथ में फ्रेंड्स यहाँ पे वही डेली की प्रूफ हम हाईलाइट में परमानेंट ऐड करते हैं। तो पहले तो फ्रेंड्स आपको ध्यान से वीडियो देखना है, उसके बाद डिसाइड करना है कि ये स्टेप आपको फॉलो करनी है या नहीं। मतलब सबसे पहले तो आपको समझना है कि वीडियो में क्या बताया है एंड वही स्टेप आप बाद में अदर किसी डिवाइस से यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। अब स्टेप फॉलो करते समय आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, भर भर के कमेंट कर सकते हैं, कोई लिमिटेशन नहीं है कमेंट बॉक्स में कमेंट करने की। एंड कमेंट कर लिया है तो चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि कमेंट के रिलेटेड मैक्सिमम वीडियो यही चैनल अपलोड करता है। तो पहला सॉल्यूशन सिंपल सा सॉल्यूशन है। अगर फ्रेंड्स ये वाला एरर अगर आपको आ रहा है, सिंपल सा है, आपका जो फेसबुक अकाउंट है अनदर किसी यहाँ पे डिवाइस में, पीसी में या अदर किसी डिवाइस में लॉगिन है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आ जाना है इस वाले स्टेप में एंड ऑटोमेटिकली एक अप्रूवल जाता है उस वाले डिवाइस के अंदर, वहाँ पे एक नोटिफिकेशन जाता है, उस नोटिफिकेशन को सिर्फ आपको यहाँ पे अप्रूव करना है। अप्रूव करने के बाद यहाँ पे बस वेट करना है, यहाँ पे आके वेट करने के बाद ऑटोमेटिकली लॉगिन हो जाएगा विदाउट एनी प्रॉब्लम के। बट फ्रेंड्स वो डिवाइस ही यहाँ पे आपके पास नहीं है या अदर किसी जगह पे आपका जो फेसबुक अकाउंट है लॉगिन ही नहीं है, तो इस स्थिति में क्या कर सकते हो, ट्राई अनदर वे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हो। अब यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाएंगे, पहला यहाँ पे ये जो हमने अभी ट्राई किया एंड दूसरा ये। अब उसके नीचे सी मोर ऑप्शन में यहाँ पे तीसरा एक ऑप्शन आता है। अगर यहाँ पे फ्रेंड्स व्हाट्सअप में कोड नहीं आ रहा है तो यहाँ पे आपको क्या करना है, टेक्स्ट मैसेज पे टिक करके यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करके कोड चेक करिए। अगर टेक्स्ट मैसेज में आ रहा है तो यहाँ पे व्हाट्सअप के ऊपर टिक करके कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करके चेक कर सकते हो। अगर आपको कोई भी मैसेज या कोड नहीं आ रहा है तो पहले ये कंफर्म करना है कि पहले आपको कभी कोई फेसबुक के कोड या मैसेज आ रहे थे या नहीं, एंड वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। इसका क्या सोल्यूशन है अभी के समय, तो अभी यहाँ पे आप वेट कर सकते हो एक दिन के लिए, या फ्रेंड्स आगे की स्टेप है वो फॉलो कर सकते हो। अगर फ्रेंड्स ये वाला आपको एरर आ रहा है तो ये थोड़ी क्रिटिकल प्रॉब्लम है, यहाँ पे इसका क्या सोल्यूशन है, तो ये यहाँ पे बार बार आने वाला है, तो इसका एक ही सोल्यूशन है कि इस स्टेप को डायरेक्टली आपको हटाना है, रिमूव करना है परमानेंटली। तो वो कैसे करनी है, ट्राई अनदर वे के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे आके नीड अनदर ऑप्शन में अकाउंट रिकवरी का ऑप्शन है, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, आप डायरेक्टली यहाँ पे आ जाएंगे। अब यहाँ पे फ्रेंड्स नेक्स्ट के ऊपर सिंपल आपको क्लिक करना है, यहाँ पे बस दो बार कोई भी एक ईमेल एड्रेस आपके पास है वो यहाँ पे डालना है एंड उसके बाद सेंड कोड इसके ऊपर क्लिक करना है।
अब आगे की स्टेप देखने से पहले इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना। आज के इस वीडियो में 150 लाइक का ही टारगेट रख देता हूँ, प्लीज़ कंप्लीट करना। इस वाले ईमेल एड्रेस के ऊपर एक ओटीपी आ जाएगा, कंफर्मेशन कोड आ जाएगा। तो कंफर्मेशन कोड मैं यहाँ पे चेक कर लेता हूँ। तो वेरिफिकेशन कोड आ गए तो मैं इस वेरिफिकेशन कोड को यहाँ पे नीचे डाल देता हूँ।
वेरिफिकेशन कोड मैंने यहाँ पे डाल दिया, नहीं आ रहा है तो रिसेंट कंफर्मेशन कोड इसके ऊपर क्लिक करिए। तो मैं यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ।
यहाँ पे कोई भी आपको फेक तरीका नहीं बताने वाला हूँ, जो है वो बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करने के ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ पे सी मोर इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जो भी सभी डॉक्यूमेंट है यहाँ पे शो होने वाले हैं। अब आपको क्या करना है, जो आपके पास डॉक्यूमेंट है उसके ऊपर टिक कर लेना है। मैं रिकमेंड करता हूँ टैक्स आइडेंटिफिकेशन कार्ड यहाँ पे आप टिक करके यहाँ पे सबमिट करेंगे तो ऑन वीडियो ही, मतलब यहाँ पे आपके सामने मैं प्रूफ दिखा रहा हूँ, ऑन वीडियो ही मेरा जो आइडेंटिटी अप्रूव हुआ एंड उसके बाद डायरेक्टली टू फैक्टर यहाँ से ही डायरेक्ट बाईपास हो गए। अगर ये डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है तो अदर डॉक्यूमेंट भी यूज़ कर सकते हैं, इनमें से कोई नहीं है, I don't have any of this, इस ऑप्शन का भी यूज़ कर सकते हो। तो मैंने इसके ऊपर अभी टिक किया, मेरे पास है। अब टिक करने के बाद नीचे आ जाना है, नीचे आने के बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे ब्राउज फोटो पे क्लिक करके मैं यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करता हूँ। अपलोड करने के बाद डॉक्यूमेंट क्लियर अपलोड हुआ है या नहीं ये ज़रूर चेक करना। उसके बाद आपको क्या करना है, सबमिट पर क्लिक करना है। वेट करते ही जो आपका डॉक्यूमेंट है वो कम्प्लीटली चेक किया जाएगा। तो यहाँ पे भी हमें थोड़ी देर वेट करना है। अब आगे आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा। तो अभी आपको क्या करना है फ्रेंड्स, सिंपली सेव ब्राउज़र इसके ऊपर मतलब यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे एक ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा, ये वाला आप देख सकते हो। तो यहाँ पे येस के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे फ्रेंड्स ये वाला इंटरफेस मतलब ये वाला मैसेज आ जाएगा जहाँ पे लिखा है योर अकाउंट इज़ अनलॉक्ड. अब आपको क्या करना है, सिंपली गो टू सेटिंग इसके ऊपर क्लिक करना है।
क्लिक करते हैं आईडी डायरेक्टली ओपन हो जाएगा, टू फैक्टर जो भी चेंज करना है वो कर सकते हो। अब यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, पहले तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ क्या प्रॉब्लम आ रही है वो भी बताना। वैसे कमेंट करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। यहाँ पे भी कोई दिक्कत आ रही है, हमसे प्रॉब्लम सॉल्व करना चाहते हो, स्क्रीन के ऊपर पेड कॉन्टैक्ट नंबर है, यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हो, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। आज नहीं तो कल वीडियो इसी चैनल के ऊपर और एक आपको मिलेगा, आप कमेंट करते हो तो आपके रिक्वेस्ट के कारण। अब जाते जाते अभी भी अदर कई सारे वीडियोज़ है, चेक कर सकते हो। अकाउंट रिकवरी की प्लेलिस्ट हमने बनाई है, यूट्यूब में आप सर्च करते हो how to recover any account जो भी करना है, आगे MH Creator लिखेंगे, मेरे वीडियो आपको दिख जाएंगे। धन्यवाद।